नमस्कार जैहिंद बंदे महत्रम दोस्तों आप सभी का स्वागत है बीटीज वरोदर प्लेटपॉम में राष्टित में सिख साथ दीशी जामीनाई फ्रम पीटीज वरोदर तो इस लेक्चर में हम लोग देखने वाले हैं जो बिहार इनुवर्सिटी के तरफ से साइकलोजी अनुवर्स पेपर 2 का मडर पर जारी किया गया है उसका लेक्चर हम लोग 201 से आगे देखेंगे इससे पहले चार वीडियो बन चुका है 200 तक इसके डिस्क्रिप्चन या परेलिश में जाकर जरू देखिएगा तो चलिए बिना देर कीवे शुरू करते हैं आज का पहला को पर योग कब किया गया था तो कब किया गया था 201 का करेक्ट एंसर सी हो जाएगा और नई 111 में किया गया था चलिए अगला कोशन 202 को रहा है उत्साह विशाद मनोविक्षिप्तता के कितने परकार है दो तीन चार या पांच तो कितने परकार है 202 का करेक्ट एंसर B हो जाएगा तीन परकार है चलिए अगला कोशन 203 कह रहा है निमिल कित्म से कौन उत्साह भिशाद कि समाने लक्षण नहीं है मिथ्या निढ़ा सकती या भरम तता भी भरम या C कह रहा है परत्यक्षी करण की योवयक्यता या डिक औरा सम्मेकात में इस्त्तिता तो कौन नहीं है दो सो तीन का करेक्ट एंसर यह हो जाएगा मिथ्या निड़ा सकती जो है नहीं है चलिए अगला कोश्चन दो सो चार कर रहा है पेसी या सुब्धता किस मनोबिदालिता के परमुख लगछण है कैटे नोटिक या बिघटित मनोबिदालता या ब्यहमोही मनोबिदालता या इस्तिरे मनोबिदालता तो किस की है दो सो चार का करेक्ट एंसर यह हो जाएगा कैटे टोनिक मनोबिदालता है चलिए अगला कोश्चन दो सो पांच कर रहा है अगर हमें चनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें वेल इकन को प्रेस करें जिसे आप पुस्टर में सब्सक्राइब वीडियो मिलते रहेगी लाइक कमेंट और सेर जरूट करें तो चलिए 205 देखते हैं को रहा है DSM4 में मनोभीदालिता के मुखे रूप से कितने परकार बताए गए हैं 2, 4, 5 या 3 तो कितने परकार बताए गए हैं 205 का correct answer C हो जाएगा पांच परकार बताए गए हैं तो चलिए अगरा क्वेश्चन 206 का रहा है फ्लेट परभाव मनोभीदालिता के कौन से लक्षण है नकरात्मक, सकरात्मक, संगयनात्मक या सक कर्मक तो कौन से लक्षण है 206 का correct answer A हो जाएगा नकरात्मक या नकरात्मक लक्षण है संगयनात्मक विकास का सिधान दोस्तों जिंग प्याजे ने किये थे चलिए अगड़ा question 207 कर रहा है सी जो फ्रेनिया के नकरात्मक लक्षण क्या है देखिए दोस्तों psychology जो है इसमें option आप लोगों का चारों लएगा सही है लेकिन इसमें जो सबसे अच्छा सबसे शटिक एंसर आता है उसी को दिया जाता है 207 कर रहा है सी जो फ्रेनिया के नकरात्मक लक्षण क्या है तो क्या है 207 का correct एंसर सी हो जाएगा मती भरम जो है सी जो फ्रेनिया का नकरात्मक लक्षण है चलिए अगला question 208 कर रहा है मनो बिदालिता के सकरात्मक लक्षण क्या है बेवहारिक अधिकता या B कर रहा है 208 का correct answer B हो जाएगा बेवारात्म कमी चलिए next question 209 का रहा है मनो गतिकिय सिधान्तों के अनुसार मनो विधालिता मनो विक्रिती पिछली अहम अवस्था में पर्तिगमन के कारण होती है किसके कारण होती है 209 का correct answer C हो जाएगा परात्मिक संक्यून्ता के कारण होती है चलि अगला question 210 का रहा है सीजोफ्रेनिया का एक उप परकार जिसे कैटे टोनी के सीजोफ्रेनिया के रूप में जाना जाता है इसकी क्या विशिष्था है तो क्या विशिष्था होती है 210 का आपका correct answer D हो जाएगा चल रहना करात्मक लग्षणों के परमाड के साथ परमुक्स करात्मक लग्षणों की कमी हो जाती है चली अगला क्वेश्चन 210 गारे करा है सीजोफ्रेनिया में जब किसी बैक्ति द्वरा अवस्थित भासर दिया जाता है तो उसे कलेंगिंग कहा जाता है जिसका और्थ है तो इसका और्थ जो होता है 210 गारे का आपका correct answer दोस्तों डी हो जाएगा बैक्ति केवल तुक बंदी वाले सब्दों के साथ संबाद करते है चली नेक्स क्वेश्चन दोस्तों बारे करा है तनाव और हानी का संबंध से है तो कीसे हानी का संबंध है सोरी दोस्तों तनाव और हानी का तो 212 का आपका correct answer सी हो जाएगा ए और बी दोनों से समान्यता और एम और समान्यता से है चली अगला क्वेश्चन 213 का आपका correct answer दी हो जाएगा उपरुक में से स्वभी है चली अगला क्वेश्चन 214 का रहा है मती भरम हिस्सा है तो मती भरम किसका हिस्सा है देखिए दोस्तों 214 का correct answer डी हो जाएगा मनो बेगानिक रो का भावनात्मक सिथिलता का इमाम आदत बिक्रिती का तीनों का है चली नेक्स क्वेश्चन 215 का रहा है निमलिक्षित में से कौन सा और समान बेवार है चिंतन परतियक्षन संबेदना या सिथिलता तो कौन है दोस्तों 25 का आपका correct answer डी हो जाएगा सिथिलता है चली अगला क्वेश्चन 216 का रहा है मानसिक विकास किसके द्वारा निर्धारित होता है आनुवन सिखता द्वारा परियाबरोन द्वारा समाजिव इस्थिती द्वारा या इस सभीत तो किसके द्वारा होता है आपका correct answer डी हो जाएगा इस सभी होगा चली नेक्स क्वेश्चन 217 का रहा है मानावता बादी बेवार किसके द्वारा निर्धारित होता है अहम इदम या इनमें से कोई नहीं तो किसके द्वारा होता है इड इगो एम सूपर इगो यानि इसमें दो दिया है एक और होता है सूपर इगो तो ये दूनों से होता है चलिए अगला question दोसो अठारे कर रहा है अहंकार कारे करता है चेतनमन और चेतनमन और चेतनमन अप्रूप्त में से सभी किसी में करता है दोसो अठारे का correct answer D हो जाएगा अप्रूप्त में से सभी में करता है अहंकार कारे चलिए अगला question दूसर, उनुईस को रहा है, फ्राइड कौन सार बेक्तित्व के विकार, सौरी, विकास की इक सनजना है, तो फ्राइड ने कौन-कौन बेक्तित्व के विकास के लिए दिये थे, सिदान्त, इड, इगो, एम, सूपर इगो, तो इसका correct answer D हो जाएगा, इड, इगो, एम, सूप प्रा अहम, इदम, अहम, और प्रा अहम, तो क्या होगा, 220 का correct answer C हो जाएगा, इड, इगो, एम, सूपर इगो, तीनो, सामिल है, चलिए अगला question, दोसो, एकोईस को रहा है, और चेतन मन का भंडार है, भाउना, विचार, आग्रह, अप्रूप में से सभी, तो देखिए दो दोसे को इसका correct answer C हो जाएगा उप्रूप में से सभी है, चलिए अगला question, 222 को रहा है, कौन मनोगतिक से संबंदित नहीं है, सिंग्मन फ्राइड, कारल जूंग, अनना फ्राइड या इनमें से कोई नहीं, तो देखिए दोस्तो, ये कोई बैगानिक ही नहीं है, मनो बैग 223 क को रहा है, बैगतित्व के मनो बिसलेशन आत्मक सिधान का परतिपादन किस नहीं किया, तो किस नहीं किये थे, देखिए दोस्तो, इसका correct answer D हो जाएगा, सिगमन फ्राइड ने किये थे, यानि मनो बिसलेशन बाद सिधान का परतिपादन, सिगमन फ्राइड, इड, बैगतित्व उप्रूप में से सभी, तो कौन है, इसका correct answer D हो जाएगा, उप्रूप में से सभी है, चलिए अगला question, 225 का रहा है, समान बैगतित्व के लिए कौन से तीन बॉल आउस्यक है, तो कौन तीन बॉल आउस्यक हैं, 225 का correct answer D हो जाएगा, इड, इगो, एवम, सूपर इगो, यह इदम, अहम और पराअहम, चलिए अगला question 226 कर रहा है, निमलेकित में से कौन अहम से संब्दित नहीं है, यानि इगो, अहम मतलब इगो से संब्दित नहीं है, तो कौन संब्दित नहीं है, तो कौन संब्दित और सूपर इगो के मत है, जो संतूलन का काम करता है, वह है इगो, यानि अहम, तो इसका correct answer D हो जाएगा, चलिए अगला question, 227 कर रहा है, इदम बेकित नहीं है, और चेतन अप्रूद में से सभी, तो कौन है इदम, इदम यानि इड, तो 227 का correct answer, यह हो जाएगा और चेतन मन से है, यानि इदम को अच्छेतन मन भी करते हैं, चलिए अगला question, 228 कर रहा है, परा अहम परतिनी धित्वे करता है, समाज का मात दंड का, परिवार का मात दंड का, बेकित्व का माक्टों का, अप्टू में से सभी, तो किस का करता है, 228 का correct answer D हो जाएगा, यह सभी के करता है, परा अहम जिसे हम लोग सूपर यो कहते हैं, सूपर यो जो होती है, सबसे जिस नाम से ही पता चलता है, सूपर यो एनि सबसे जो अच्छा मन का हिस्सा होता है, सूपर यो कहलाता है, चलि अगला question, 229 कर रहा है, परा अहम में सामिल है, नैतिक भाग, समाजिक निगम, हादोर्स भाग, उपरुप में से सबी, तो क्या सामिल है, उपरुप में से सबी सामिल है, परा हम जिसे सूपर यो कहते हैं, चलि नेक्स question, 230 कर रहा है, इड बेक्तित वस्तों रचना का वह हिस्सा है, जिसमें सामिल है, सेक्स, भूग, आकरमक्ता, उपरुप में से सबी, देखिए दोस्तों, इड जो है, मन का सबसे जो आप लोग कहा जाए, खराब होता है, जो जितना भी खराब चीज से, जितना भी खराब मन में चीज उत्पन होता है, इस सब इड से उत्पन होता है, तो 230 का correct answer D हो जाएगा, चलि अगला question, ग्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वेक्वे चलिए अगला question 233 कर रहा है reasoning किसका हिस्षा है इदम अहम ए और भी दोनों तो किसका हिस्षा है इसका correct answer C हो जगा इदम एम अहम दोनों का है चलिए अगला question 234 कर रहा है चेतन मन पूरे मन का हिस्षा है तो देखिए दोस्तों चेतन मन जो होती है मन का पूरा हिस्षा एक बटा 10 होती है यानि कितना होती है 10% होती है और चेतन मन जागरित अवस्था में होती है अगर अचेतन मन जो होती है वो सोने की अवस्था में होती है और चेतन मन जागरित अवस्था में होती है अगर अचेतन मन को कंट्रोल करना अगर सीख गए तो समझिये आप लोग बैग्यानिक बन गए चलिए नेक्स कोस्चन 235 को रहा है विश्वी सतापदी में सीगमन फ्राइड का मनो बैग्यानिके रूप में अस्थान था तो क्या था? 235 का करेक्ट एंसर को हो जाएगा पहला अस्थान था जो सीगमन फ्राइड थे पागलों पर अध्यान किये थे मनो बिसले सनवात सिधान भी दिये थे और मूल परविती जो पताए थे दो मूल परविती बताए थे कौन जीजीबी सा और मुर्मुर सा? चलिए अगला क्वेश्चन 236 को रहा हैं सीगमन फ्राइड ने डएस और ध्यान पर ध्यान केंदरित किया बैक्तित वे बाल भीकास, सेक्स, प्रूद में से सभी तो देखिए देस्तों सीगमन फ्राइड ने सब पर किये थे यानि इड एगो एम सूपर एगो जो बैक्तित उपर परिक्षन किये थे तो करेक्ट एंसर डी हो जाएगा चलिए अगला क्वेश्चन 237 को रहा है अलावकिक मन्याता है समझी जाती है सैतान आत्मा भगवान की माहमारी चंद्रमाओं का प्रभाव उप्रुन सभी तो देखिए जो अलावकिक मन्याता उप्रुन सभी को चलिए अगला क्वेश्चन 238 को रहा है अलावकिक मन्यातां के अनुसार मांसिக बीकारों को किसके द्वारा नियंत्रित किया जाना चाहिए जाद―ई छुड़ायेल डानो जादू टोना सबसे यो हैं अलाकिक मन्याइता उप्राचीन मन्यताएं बताती है कि और समाने बेवार किसके कारण होता है तो किसके कारण होता है और लवकिक सक्ती भूद परेत इसके द्वारा सब होता है 240 कर रहा है धिमाग का जागरू के हिस्सा है चेतन और चेतन ये और बी दोनों येग में से कोई नहीं तो क्या है चेतन जो मन होती है जागरित अवस्था रहती है और चेतन मन जो हती है सोने की अवस्था में रहती है बेहोसी अवस्था में और चेतन मन जो हती है 10% होती है हिसा और और चेतन और चेतन मिलके 90% होते हैं देखें दोस्तों अगर और चेतन मन का परियोग करना ठीक से अगर कोई बक्ती सीग गया तो समझिए वह भगवान महाबीर बुद्ध बहुत बड़ा बैग्यानिक आइंस्टीन ये सब बन जाएगा चलिए अगला क्वोश्चन 241 को रहा हैं सीगमन फराइड के अनुसार सपने हैं नींद के संरक्षक नींद का बेटा नींद की बेटी ये अगरुक बसस्वभी तो क्या है इसका कोरेक्ट एंसर को होजएगा नींद का संरक्षक है चलिए अगला क्वोश्चन 242 को रहा हैं मानसिक रूप से औस्वश्थ अथ्वास संबेगात्मक बिक्रिती से पिणित रोगियों की चिकित्सा है तुझ जिस परविधिका अप्यों किया जाता है उसे कोहते हैं तो क्या कोहते हैं 242 का कोरेक्ट एंसर डी हो जाएगा साइको थेरेपी यानि मनोचिकित्सा कोहते हैं चलिए अगला क्वोश्चन 243 को रहा है किस मनो बैग्यानिक ने परिभासा देते हुए कहा है कि मनो बैग्यानिक परविधियों द्वारा वेक्तित्व संबंदी विकृतियों को मनो चिकित्सा किस संग्या दी जाती है तो किस ने काये थे 243 का करेक्ट एंसर सिग्मन फरायड हो जाएंगे गो हो जाएगा चली अगला question 244 का रहा है मनुचिकित्सा द्वारा किस रोग से प्रिणित रोगियों का उपचार किया जाता है अक्रामक, बहिर मुखी, मानसिक या नों से कोई नहीं तो किस का किया जाता है 244 का correct answer C हो जाएगा मानसिक का जो है किया जाता है चली अगला question 245 का रहा है मनुचिकित्सा किस परकार की परविधी है तो किस परकार की परविधी है psychedelics परविधी है 245 का correct answer D हो जाएगा Sorry D हो जाएगा मनुबाग्यानिक चली अगला question 246 का रहा है मनुबिसलेशन अत्मक शिक्ता के जनम दता है एनिमनों बिसलेशन वात का सिधान किसे ने दिये थे सिगमन्ट फराइड ने इड एगो एम सूपर एगो का बेक्तित में परिक्षड किये थे चलिया अगला क्वेशन 247 को रहा है मानसिक रोगियों के पुनरवासन का उदिश होता है रोगी की देखभाल करना रोगी को घरतेना रोगी की उसकत पनाना इनसे कोई नहीं तो क्या करना होता है 247 का correct answer को हो जाएगा रोगी क्योई देखभाल करना होता है देखिए दोस्तों अगर हमारे चैनल पर नाए है तो सब्सक्राइब करें भी लाइकन को प्रेस करें जिससे आपको समय समय वीडियो मिलती रहे कि लाइक कमेंट और सेर जरून करें तो 248 को रहा है आधनिक चिकित्सा सस्त्र का जनक की से मना जाता है यानि आधनिक चिकित्सा साथ का जनक की से मना जाता है हीपोक्रेटियस को 248 का correct answer को हो जाएगा हीपोक्रेटियस चलि अगला question 249 को रहा है बेवहाल चिकित्सा किस सिधान पर अधारित है अधिकम सिधान्द, अभिपिरणा सिधान्द, प्रेक्षन सिधान्द या बी अस्मर्ण सिधान्द तो किस पर अधारित है? 249 का correct answer D हो जाएगा बी अस्मर्ण सिधान्द पर अधारित है चलिए next question 250 को रहा है 20 मानसिक स्वास्त दिवस कब मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है? देखिए दोस्तों इसमें answer नहीं दिया है कब मनाया जाता है? 10 October को मनाया जाता है कब से मनाया जाता है? 10 October और 92 से तो कैसा लगए वीडियो? लाइक कीज़े, केमेंट कीज़े, शेयर कीज़े तो मिलते हैं नेके वीडियो में तब तक के लिए धन्य बाद जय हिंद, बंदे मातरम दोस्तों